नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले kidney function test के बारे में। kidney function test एक प्रकार के ब्लड टेस्ट है और kidney function test में एक नहीं एक से ज़्यादा टेस्ट को एक साथ किया जाता है। उससे पता चलता है कि आपकी किडनी कैसे काम कर रहा है, किडनी ठीक ठाक है या नहीं, और बाकी सारी चीज़ें रिगार्डिंग किडनी। तो अगर किडनी को रिलेटेड कोई भी इशू डाउटफुल रहे आप तो kidney function test करना पड़ता है। तो kidney function test में कौन कौन सी पैरामीटर्स है, उसका नॉर्मल रेंज वैल्यू क्या है और एबनॉर्मल वैल्यू से क्या इंडिकेट होता है, सारे के सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो अंत तक बने रहें। kidney function test में पहले जो चीज़ आता है, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण component of kidney function test, वो होता है क्रिएटिनिन। क्रिएटिनिन अगर मात्रा बहुत ज़्यादा है तो ऑटोमेटिकली वो kidney disease को सिग्निफाई करता है। तो क्रिएटिनिन क्या है इसके बारे में अभी जानकारी लेते हैं। What is creatinine और what is this creatinine test, ठीक है। तो ये एक वेस्ट प्रोडक्ट है जो कि मसल मेटाबॉलिज्म के बाद तैयार होता है। तो मसल जब भी डिग्रेड हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, तब उसके बाद ही डिग्रेडेशन के बाद मसल डिस्ट्रॉय होने के बाद ही क्रिएटिनिन तैयार होता है, ठीक है। और ये क्रिएटिनिन क्या है, तब ब्लड में रहता है। अब ब्लड, किडनी का क्या काम होता है, ब्लड को फिल्टर करना होता है। तो फिल्टर करके ब्लड से ये क्रिएटिनिन को शरीर से बाहर निकालना किडनी का काम है। तो अगर किडनी ठीक ठाक से काम करता है तो ये प्रॉपरली क्रिएटिनिन को शरीर से बाहर निकाल देगा और ब्लड में क्रिएटिनिन कम रहेगा। और अगर किडनी ठीक से काम नहीं कर रहा है तो क्रिएटिनिन को बाहर नहीं निकाल पाएगा, तो ब्लड में क्रिएटिनिन की मात्रा बढ़ जाएगा। ये क्यों किया जाता है? क्योंकि एक बात ले, देख लें आप, ये किडनी फंक्शन को एक्सेस करने के लिए, डिटरमाइन करने के लिए पर्टिकुलरली एक टर्म है जिसको हम बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट और जी एफ आर। अब देखिए किडनी का जो स्ट्रक्चर है वो तैयार होता है कहाँ, किस चीज़ से, एक स्मॉल यूनिट से जिसको कहा जाता है नेफ्रॉन। नेफ्रॉन की एक स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर में ग्लोमेरुलस होता है जिसमें फिल्ट्रेशन होता है ब्लड का। ब्लड का प्रॉपर फिल्ट्रेशन ग्लोमेरुलस में होता है और वहाँ पे ग्लोमेरुलस का जो फिल्ट्रेशन करने का रेट है उसको ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बोलते हैं हम। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट अगर स्लो है और ज़्यादा मात्रा में क्रिएटिन ब्लड में ही रह जाएगा तो ऑटोमेटिकली सिग्निफाई करेगा कि ठीक ठाक से ग्लोमेरुलस काम नहीं कर रहा है, मतलब ठीक ठाक से नेफ्रॉन काम नहीं कर रहा है, ठीक ठाक से नेफ्रॉन काम नहीं कर रहा है मतलब ठीक ठाक से किडनी काम नहीं कर रहा है, राइट। तो अभी बात करें how this test is done, ये कैसा है, सिंपल सी ब्लड टेस्ट है। आपके हाथों की वेन से एक ब्लड सैंपल लिया जाएगा और वहाँ से उस ब्लड को एनालाइज करके क्रिएटिन कितना है पता चलेगा। नॉर्मल रेंज क्रिएटिन का क्या है, क्रिएटिनिन का नॉर्मल रेंज एडल्ट मेल, मतलब पुरुषों की बात करें एडल्ट को तो 0.6 से लेकर 1.3 मिलीग्राम पर डेसीलीटर ये क्रिएटिनिन के नॉर्मल रेंज है। अभी एडल्ट फीमेल्स में 0.5 से लेकर 1.1 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक होता है। पर जब भी क्रिएटिनिन का लेवल बहुत बढ़ जाता है, कुछ कुछ सिचुएशन में जब जब किडनी काम नहीं कर रहा है तो क्रिएटिनिन का लेवल जो है 3, 4, 5 मिलीग्राम पर डेसीलीटर, 6, 8, 9 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक भी हो सकता है, उससे भी ज़्यादा हो सकता है। तो तब ये डेंजरस सिचुएशन होता है। एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर की बात करें तो क्रिएटिनिन लेवल हाई अगर है, इसका मतलब है किडनी डिसफंक्शन, किडनी ठीक ठाक से फंक्शन नहीं कर पा रहा है, इंपेयर्ड renal function और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट ठीक से नहीं हो पा रहा है, ये इंडिकेट करेगा।
अब बात करते हैं दूसरे इंडिकेटर की, दूसरे पैरामीटर की kidney function test की, वो है blood urea nitrogen और BUN, बन बोल के आता है blood urea nitrogen. इस चीज़ के बारे में देखो, बॉडी में जो चीज़ हम प्रोड्यूस करते हैं आफ्टर मेटाबॉलिज्म, मोस्टली जो प्रोटीन मेटाबॉलिज्म के बाद पर्टिकुलरली वो होता है अमोनिया। अमोनिया बहुत टॉक्सिक है, तो अमोनिया को हमें यूरिया में कन्वर्ट करना होता है ताकि टॉक्सिसिटी थोड़ा घटे। यूरिया भी टॉक्सिक है हालांकि, मगर फिर भी अमोनिया से कम। तो ये जो कन्वर्जन है ये लीवर करता है, फिर उसके बाद यूरिया को शरीर से निकालना वो यूरिन करता है। तो अभी यहाँ पे blood urea nitrogen क्या चीज़ है, ये वेस्ट प्रोडक्ट है जो कि प्रोटीन ब्रेकडाउन के बाद तैयार होता है और लीवर में जब प्रोटीन ब्रेकडाउन होता है उसके बाद ये तैयार होता है। अब बात करते हैं कि क्यों blood urea nitrogen और bun test इंपॉर्टेंट है। To access again to assess kidney function and evaluate the efficiency of urea nitrogen removal. मतलब ब्लड में कैसे यूरिया को, यूरिया में जो नाइट्रोजन है उसको रिमूव किया जा रहा है, मतलब नाइट्रोजनस वेस्ट को बॉडी किस हद तक रिमूव कर पा रहा है, इसको मेजर करने के लिए ही blood urea nitrogen को मेजर किया जाता है। क्योंकि नाइट्रोजनस वेस्ट ज़्यादातर केसेस में कब तैयार होता है, प्रोटीन डिग्रेडेशन के बाद तैयार होता है, और वो जब भी तैयार होगा उसको शरीर से निकाल देना होता है, राइट, वही किडनी का काम है। तो यहाँ पे अगर blood urea nitrogen ज़्यादा है उसका मतलब है ठीक ठाक से किडनी काम नहीं कर रहा है, right. How is it done, कैसे ये टेस्ट किया जाता है? सिंपल सी ब्लड टेस्ट है, कोई बात नहीं, हाथों की वेन से ब्लड लिया जाएगा और सैंपल को एनालाइज किया जाएगा। इसके बाद नॉर्मल रेंज की बात करें blood urea nitrogen की 8 से 20 मिलीग्राम पर डेसीलीटर, 8 टू 20 मिलीग्राम पर डेसीलीटर इसका normal range. Abnormal value indicator high value of blood urea nitrogen और हाई बन, इसका मतलब है किडनी डिसफंक्शन और इंपेयर्ड renal function. अब चलते हैं तीसरी पैरामीटर की ओर। kidney function test की तीसरी पैरामीटर है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट और GFR। ठीक है, किस हद तक ग्लोमेरुलस जो है हम ब्लड को फिल्टर कर पा रहा है और किस हिसाब से वो ब्लड को फिल्टर करने के साथ साथ कुछ कुछ प्रोटीन और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट को ब्लड में ही छोड़ देता है और कुछ जो चीज़ को शरीर से निकालना होता है, बाहर फेंकना होता है, उस चीज़ को ले लेता है। इसी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक मेजरमेंट है how well the kidney filter process is working, मतलब किडनी किस तरीके से वेस्ट प्रोडक्ट को शरीर से, ब्लड से यूरिन में ट्रांसफ़र कर रहा है, यूरिन बना रहा है ब्लड से, उस रेट को सिग्निफाई करता है, राइट, उस प्रोसेस को सिग्निफाई करता है। क्यों ये टेस्ट परफॉर्म किया जाता है? फिर वही बात है, किडनी की फंक्शन को एसेस करने के लिए और stage of chronic kidney disease, मतलब kidney disease का कितने स्टेज पे ये पहुंचा है, क्योंकि एक डिजीज़ होता है जिसको chronic kidney disease बोलते हैं, CKD। वो लगातार एक तरीके से किडनी का कुछ कुछ प्रॉब्लम चलता रहता है, किडनी ठीक से फंक्शन नहीं कर पाता, जिसको chronic kidney disease के नाम पे जानते हैं। जो हो सकता है किडनी में कोई डैमेज के कारण हो, किडनी में कोई बाहर से आया चोट और इम्पैक्ट के कारण हो, किडनी में हुआ था कि इन्फेक्शन या फिर सूजन के कारण हो, हो सकता है। तो यहाँ पे ये CKD के कारण भी ये होता है। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट CKD को भी डिटरमाइन करने में मदद करता है। कैसे किया जाता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट? बेसिकली ये कैलकुलेट किया जाता है based on your age, gender, creatinine level and other factors in laboratory method. So laboratory method से जो क्रिएटिनिन हमें मिल जाएगा वो ब्लड टेस्ट के बाद, उस उसके साथ साथ आपकी एज और आपके जेंडर के हिसाब से एक कैलकुलेशन है, उसके ज़रिए से हम ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को निकालते हैं। तो ये कैलकुलेटेड वैल्यू है, नॉट एग्जैक्टली समथिंग जो हमें लैब से डायरेक्टली मिला, मगर हाँ लैब से मिला हुआ वैल्यू ऑफ क्रिएटिनिन यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है इस इक्वेशन में। नॉर्मल रेंज क्या होना चाहिए? जीएफआर का नॉर्मल रेंज 60 मिलीलीटर पर मिनट होता है, ठीक है। तो बात करो 60 मिलीलीटर पर मिनट, तो इसका मतलब ये होता है कि पर मिनट 60 मिलीलीटर ऑफ ब्लड को ये फिल्टर करे। ये नॉर्मल और माइल्ड इंपेयरमेंट के तौर पे यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो बात करो इसका एबनॉर्मल वैल्यू और एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर के बारे में, तो देखो यहाँ पर लो जीएफआर, मतलब जब भी किडनी ठीक ठाक से फंक्शन नहीं करेगा तब क्या होगा, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट ड्रॉप कर जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। और हाई कब को होता है, देखो ये इंडिकेट करता है stage of chronic kidney disease. Chronic kidney disease के कौन से स्टेज पे आप हो उसको ग्रेडिंग करने में हमें ये ये जो वैल्यू है मदद करता है। इसके वैल्यू के ऊपर डिपेंड करके हम बोलते हैं कि हाँ किडनी टोटली ओके है, या फिर स्टार्टिंग फेज ऑफ सीकेडी है, सेकेंड फेज ऑफ सीकेडी है, थर्ड फेज ऑफ सीकेडी है, इस हिसाब से हम इसको बोल सकते हैं। फिर इसके बाद बात करते हैं यूरिन प्रोटीन के बारे में। यूरिन में पाए गए प्रोटीन, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है किडनी के फंक्शन टेस्ट के लिए, राइट। क्या चीज़ है ये? जैसा नाम वैसा काम। The presence of protein in urine. आपके यूरिन में, आपकी यूरिन में कितना प्रोटीन मौजूद है, कौन कौन सी प्रोटीन है, किस हिसाब से इसको चेक करना पड़ता है, तो यूरिन एनालिसिस टेस्ट है, राइट। क्यों परफॉर्म किया जाता है? To evaluate kidneys function and detect early signs of kidney damage. Kidney damage जब हो जाता है ना, तब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन ठीक से नहीं होगा। जो चीज़ को ब्लड में रहना चाहिए, जो कि इंपॉर्टेंट शरीर के कुछ प्रोटीन, वो वो किडनी में आ गया, वो यूरिन में आ जाएगा, और जो चीज़ नहीं रहना चाहिए यूरिन में वो ब्लड में ही रह जाएगा, तो ब्लड इम्प्योर हो जाएगा। तो इसी के लिए जब यूरिन में ज़्यादातर प्रोटीन आ जाता है, जो यूरिन में प्रोटीन आना नहीं चाहिए फिर भी वो प्रोटीन आ जाता है, तो वो सिचुएशन होता है, इंडिकेशन होता है कि आपकी किडनी में कोई खराबी चल रहा है या कोई बीमारी किडनी का चल रहा है। हाउ इज इट डन? कैसे ये टेस्ट किया जाता है? यूरिन सैंपल चाहिए आपसे, यूरिन सैंपल लिया जाता है, फिर उसको टेस्ट किया जाता है। नॉर्मल रेंज की बात करें तो यूरिन प्रोटीन का नेगेटिव आना चाहिए, ये पॉजिटिव या फिर नेगेटिव में होता है। ऐसा नहीं है कि दो प्रोटीन आया, किसी में दस आया, किसी में पंद्रह आया, नहीं, प्रोटीन आना ही नहीं चाहिए यूरिन के अंदर। अगर प्रोटीन आता है, क्योंकि प्रोटीन साइज में बहुत बड़ा होता है, तो प्रोटीन को ब्लड में ही रिटेन करना चाहिए और यूरिन में प्रोटीन नहीं आना चाहिए। मगर अगर यूरिन में प्रोटीन है तो किडनी की ही फॉल्ट है, तो ये टेस्ट नेगेटिव आना चाहिए नॉर्मल तौर पे। और अगर प्रोटीन यूरिन में मिले तो उसको हम पॉजिटिव टेस्ट बोलेंगे, that means abnormal value indication की बात करें तो वहाँ पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव यूरिन प्रोटीन, मतलब किडनी डैमेज है, किडनी में कोई बीमारी है, या फिर इंपेयर्ड renal function है। किडनी टोटली डैमेज नहीं हुआ, मगर renal function मतलब नेफ्रॉन जो फंक्शन करना चाहिए, काम करना चाहिए, वो नहीं कर पा रहा है, राइट। ये चीज़ है।
अब बात करते हैं last type of parameter, urine creatinine. Creatinine का जो मात्रा है वो हम ब्लड में तो चेक कर ही लेते हैं, उसके साथ साथ यूरिन में भी कितना क्रिएटिनिन है उसको भी हम चेक करते हैं, राइट। ये भी इंपॉर्टेंट होता है। तो ये भी एक यूरिन एनालिसिस टेस्ट है, जब यूरिन में कितना क्रिएटिनिन लेवल है उसको हम मेजर करते हैं। Why is it important? ये टेस्ट क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि to assess kidney function and determine creatinine clearance rate. मतलब आपके ब्लड में जो क्रिएटिनिन है वो तो नहीं रहना चाहिए, बेसिकली क्रिएटिनिन यूरिन में ही रहना चाहिए, मगर यूरिन में अगर क्रिएटिनिन कम हो, ब्लड में क्रिएटिनिन ज़्यादा हो, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि किडनी का जो रोल है, मतलब क्रिएटिनिन ब्लड से लेकर यूरिन के थ्रू बाहर निकालना, वो कम कर पा रहा है, तो इसका मतलब है किडनी काम ठीक से नहीं कर पा रहा है, इसीलिए हम इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। हाउ इज इट डन, कैसे किया जाता है? सिंपल सी बात है, यूरिन सैंपल को कलेक्ट किया जाता है और एनालिसिस किया जाता है। नॉर्मल रेंज की बात करें तो यहाँ पे वही बात है, वेरी करता है यूरिन वॉल्यूम के ऊपर, कितना यूरिन में हम टेस्ट कर रहे हैं उसके ऊपर, और कंसंट्रेशन के ऊपर भी ये वेरी करता है, तो उसे हम कह नहीं सकते। मगर एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर में कह सकते हैं एक ही चीज़ कि अगर क्रिएटिनिन एबनॉर्मल अमाउंट में यूरिन में मौजूद होता है, जितना होना चाहिए वैसा नहीं होता है, मतलब यूरिन में कम अमाउंट ऑफ क्रिएटिनिन आ रहा है और ज़्यादा अमाउंट ऑफ क्रिएटिनिन ब्लड में है, इसका मतलब है impaired renal function, abnormal creatinine clearance. क्योंकि क्रिएटिनिन क्लियरेंस का मतलब यही होता है कि ब्लड से क्रिएटिनिन को यूरिन के जरिए बाहर निकाल देना, और वो अगर किडनी ठीक से नहीं कर रहा है तो ऑटोमेटिकली यूरिन में क्रिएटिनिन का मात्रा ड्रॉप हो जाएगा, ब्लड में इंक्रीज हो जाएगा। वही चीज़ होता है रेनल फंक्शन डिसरप्शन में, ठीक है। तो ये सारे अलग अलग प्रकार के kidney function test के पैरामीटर्स के बारे में बात करें, क्रिएटिनिन जो serum creatinine, blood urea nitrogen, glomerular filtration rate, urine protein, urine creatinine के बारे में। पहले जो तीन है creatinine, blood urea nitrogen, glomerular filtration rate, ये तीनों ही ब्लड टेस्ट के जरिए हो जाता है, और यूरिन प्रोटीन और यूरिन क्रिएटिनिन जो है यूरिन की जांच करने के बाद ही पता चलता है। तो kidney function test combination of blood test और यूरिन टेस्ट एक साथ आता है, उसके हिसाब से हमें पता चलता है कि किडनी ठीक से काम कर रहा है या नहीं। तो आशा करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.